जे सियराम दोस्तों, कैसे हैं आप सुखी होंगे, संपन होंगे, इसी उम्मीद के साथ चलिए, सुरू करते हैं आज की वीडियो, आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने वाला हूँ दोस्तों, कि जिसको करने से आपकी कोई भी मनो कामना, जो भी इच्छा होगी, पुरी जैसे कि साधी नहीं हो रही है, तो साधी हो जाएगी, अगर कोई बीमारी या किसी प्रोब्लम से आप दुखी हैं, तो वो आपकी प्रोब्लम दूर हो जाएगी, कितने रोग नोकरी नहीं मिल लएए इनको, नोकरी की तलास में भटक रहे हैं, तो यह उपाय करने से उनको नोकरी, और अगर नोकरी उनके पास है, तो प्रामोशन, मतलब कोई भी इच्छा, जिस इच्छा को अपने मन में लेके और इस उपाय को आप करेंगे, तो आपके यह इच्छा पूरी होगी, बसरते वो इच्छा जाएज होनी चाहिए, समझ रहे हैं नो दोस्तों, इस उपाय को पूरी स्रद्धा और विश्वास के साथ, करेंगे, तो दोस्तों, आपकी मनो कामना हंडेड परसेंट पूरी होगी, दोस्तों, यह उपाय आपको गुरु बार के दिन, साम के टाइम, नजदीक में आपके आसपास या थोड़ी बहुत दूर, बरगत का कोई पेड़ हो, जहां लोगों का आना जाना कम हो, निर्जन जगे हो, उस पेड़ के नीचे आपको जाना है, और वहां जाके आपको तीन ताली बजानी है, तीन ताली बजाते आपको आदर पूरवर्ट के कहना है, कि यहां जो भी आत्मा हो, तो आप यहां से थोड़ी देर के लिए हट जाएं, मुझे और इस बर्गद के पेड़ को दोनों को अकेला रहने दें, उसके बाद आप बर्गद की दो जड़ें जो लटकती होती हैं न, उस पेड़ में से एसे पास-पास की दो जड़ों को पकड़ें, और उसमें तीन गाठ लगा दें, गाठ लगाते समय, आपकी जो भी इच्छा है, वो आप वहां व्यक्त करें, गाठ लगाने के बाद, आपको फिर से तीन ताली बजानी हैं, बाद की तीन ताली का मतलब यह होगा, के आप उनको आदर पूर्वक, वहां से जो भी आत्मा हटी हैं, उनको यह कहेंगे, के आप फिर से अपने इस्थान पे आ जाएं, और आप वहां से चले जाएंगे, जब आपका काम हो जाए, तब जाके आप वो तीन गाठ खोल देंगे वहां से, बस दोस्तों, इस उपाए को बहुत ही स्रद्दा और विश्वास के साथ आपको करना है, जितनी आपकी स्रद्दा और विश्वास मजबूत होगा, उतना ही इस काम को बहुत ही बहतरीन धन से आप उसका फल प्राप्त करेंगे, तो ठीक है दोस्तों, नमस्कार, आज का वीडियो यहीं पूरा हुआ,